किस उद्देश्य के लिए आसियान-भारत बाजरा महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया है? ए. स्वास्थ्य लाभ के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए, बी. खाद्य उत्पादों के विपणन को सुधारने के लिए, सी. सांस्कृतिक विनोद के लिए, डी. खाद्य सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए। एक्सप्लेनेशन। आसियान-भारत बाजरा महोत्सव 2023 का उद्देश्य लोगों में मोटे अनाज से होने वाले स्वास्थ्य लाभ के प्रति जागरूकता बढ़ाना है। इसके माध्यम से विभिन्न प्रकार के मोटे अनाजों पर आधारित उत्पादों को प्रमोट करना और एक बड़ा बाजार स्थापित करना भी शामिल है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने डिजिटलीकरण और इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण के क्षेत्र में सहयोग पर भारत और किस देश के बीच एक समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी? ए. संयुक्त अरब अमीरात, बी. सऊदी अरब, C. Yemen, D. Iran. Answer B. केंद्रीय मंत्रिमंडल ने डिजिटलीकरण और इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण के क्षेत्र में सहयोग पर भारत और सऊदी अरब के बीच एक समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी। भारत के इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय और सऊदी अरब के संचार और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के बीच 18 अगस्त 2023 को सहयोग ज्ञापन एमओसी पर हस्ताक्षर किए गए थे। माओ का मुख्य उद्देश्य डिजिटलीकरण, इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण, ई गवर्नेंस, स्मार्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, ई स्वास्थ्य और ई शिक्षा के क्षेत्र में सहयोग करेगा। किस देश ने भारत सहित 33 देशों के नागरिकों के लिए वीजा आवश्यकताओं को समाप्त कर दिया? A Indonesia, B Iran, C Italy, D दक्षिण कोरिया। Answer B explanation. Iran ने 33 देशों के नागरिकों के लिए वीजा आवश्यकताओं को समाप्त कर दिया। ईरान सरकार ने भारत और खाड़ी देशों सहित 33 देशों के नागरिकों के लिए वीजा आवश्यकताओं को हटाने की घोषणा की है। इस निर्णय का मुख्य उद्देश्य पर्यटन आगमन को बढ़ावा देना और दुनिया के विभिन्न देशों से अधिक आगंतुकों को आकर्षित करना है। इस फैसले के बाद अब कुल 45 देशों के लोग बिना वीजा के ईरान जा सकेंगे। भारत वर्तमान में ईरान के साथ वीजा छूट व्यवस्था रखता है, जो मुख्य रूप से भारतीय राजनयिकों के लिए फायदेमंद है। कौन सी टीम टेस्ट मैच के एक ही दिन में 400 रन बनाने वाली दूसरी महिला टीम बन गई है? A Australia, B England, C Pakistan, D Bharat. Answer D. भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने पहले ही दिन 410 रन बनाकर इतिहास रच दिया। भारतीय महिला टीम ने मुंबई में खेले जा रहे एकमात्र टेस्ट के दूसरे दिन इंग्लैंड के खिलाफ पहली पारी में 428 रन का मजबूत स्कोर बनाया। 14 दिसंबर को पहले दिन का खेल खत्म होने तक भारत ने 410 रन का विशाल स्कोर खड़ा कर लिया था। इस विशाल स्कोर के साथ भारत 88 साल में टेस्ट मैच के एक ही दिन में 400 रन बनाने वाली दूसरी महिला टीम बन गई। विजय दिवस हर साल कब मनाया जाता है? ए 14 दिसंबर, बी 15 दिसंबर, सी 16 दिसंबर, D 17 December. Answer C explanation. 16 दिसंबर 1971 पाकिस्तान की सेना ने भारतीय सेना के सामने घुटने टेक दिए थे। इस दौरान भारत की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने एक नए देश बांग्लादेश का निर्माण किया था। भारत पाक 1971 के युद्ध भारत की विजय दिवस के रूप 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया गया।
खेल मंत्री आतिशी द्वारा सड़सठवें राष्ट्रीय स्कूल खेलों का उद्घाटन कहाँ किया गया? A Ghaziabad, B New Delhi, C Noida, D Gurugram. Answer B. Explanation. New Delhi, 15 December. भाषा। दिल्ली की खेल मंत्री आतिशी ने शुक्रवार को छत्रसाल स्टेडियम में सड़सठवें राष्ट्रीय स्कूल खेलों का उद्घाटन किया। आतिशी ने कहा कि चीन में एशियाई खेलों में देश की हालिया जीत के बाद पूरा देश गर्व की भावना से भर गया है। इस मौके पर आधिकारिक बयान में आतिशी कहा, हमारे खिलाड़ियों ने असाधारण कौशल, दृढ़ संकल्प और निरंतर सफलता को हासिल किया। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने गुजरात के किस शहर को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा घोषित करने की मंजूरी दे दी है? A Surat, B Vadodara, C Ahmedabad, D Rajkot. Answer A. Explanation. प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सूरत हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय विमानपत्तन घोषित करने के प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान कर दी है। अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा घोषित होने पर सूरत विमानपत्तन न केवल अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए महत्वपूर्ण प्रवेश द्वार बनेगा, बल्कि यह राज्य के समृद्ध हीरा एवं वस्त्र उद्योगों को भी निर्बाध निर्यात आयात संचालन की उच्चस्तरीय सुविधा प्रदान करेगा।